जी स्टूडेंट्स, अभी हमने बीएमआई डिस्कस किया और उसकी रेंजेस डिस्कस करी। अच्छा, बीएमआई के अलावा भी कुछ और पैरामीटर्स भी हैं जिससे मोटापे का अंदाज़ा किया जा सकता है, जैसे कि वेस्ट साइज़, यानी जो आपका वेस्ट है, यानी कमर पूरी जो और पेट जो पूरा नापा जाता है अराउंड the बेली, वो साइज़। एक रफ़ एस्टिमेशन ये है कि मर्दों को वेस्ट साइज़ अपना 39 से नीचे रखना उनकी सेहत के लिए बेहतर है। अगर 39 से ऊपर जाता है तो वो Obesity के दायरे में दाखिल होते चले जाते हैं और risk for cardiac disease and diabetes and different health problems बढ़ जाते हैं। इसी तरीके से औरतों के मुतालिक ये कहा जाता है कि उनका वेस्ट जो साइज़ है वो 34 और 35 इंच के अंदर होना चाहिए। अच्छा, एशियन मर्द और एशियन ख़वातीन में थोड़ा सा वेरी करता है। जैसे एशियन मर्दों के लिए कहा जाता है कि 35.5 से ऊपर ना लेके जाएं, यानी it should be less than 35.5, and similarly for Asian women it should be less than 31.5। अच्छा, ये जो एक वेस्ट साइज़ का जो पैरामीटर है ये बहुत ज़्यादा यानी एक अच्छा पैरामीटर है और ये आसान है। बीएमआई निकालना वो एक थोड़ा सा कैलकुलेशन उसकी करनी पड़ती है, उसके लिए आपको वेइंग मशीन चाहिए, उसके लिए आपको हाइट स्केल चाहिए और फिर फार्मूला भी सही तरीके से इस्तेमाल किया हो तो बीएमआई निकल कर आता है। एक आसान सा तरीका वेस्ट साइज़ का भी है और इसको भी एक अपना एक क्राइटेरिया बनाया जा सकता है टू कंफर्म Obesity। दूसरा क्राइटेरिया क्या है, वेस्ट टू हाइट रेशो, यानी वेस्ट साइज़ और हाइट। एक रफ एस्टिमेशन ये है कि जो वेस्ट साइज़ है ये हाइट के हाफ से भी कम होना चाहिए। से फॉर एग्जांपल हाइट उसकी एक किसी शख्स की पाँच फीट है, तो पाँच फीट का मतलब ये हुआ कि twelve five sixty, sixty inch, sixty inch का अगर सिक्सटी इंच की हाइट है किसी शख्स की, तो उसकी जो वेस्ट है वो थर्टी से भी कम होनी चाहिए। बात समझ में आ रही है? यानी waist size should be less than the half of the height. तो ये भी एक पैरामीटर है, अगर इस पर भी कोई अपने आप को गेज कर ले तो वो अपने आप को अंदाज़ा कर सकता है कि वो अंडरवेट है, ओबीज़ है, ओवरवेट है या मॉर्बिड ओबीज़ है। तो ये भी एक दो और तरीक़े हैं, यानी वेस्ट साइज़ और वेस्ट टू हाइट रेशो।
Now what, obesity से बचा कैसे जाए? बहुत सारे तरीक़े, बहुत सारे मशवरे, बहुत सारे टोटके, बहुत सारे नुस्खे, इलाज, सर्जरी, टेक्निक्स, एक्सरसाइजेस लोग डिस्कस करते रहते हैं। वो अपनी जगह पर उनकी अफादियत है, इससे कोई इनकार नहीं है। लेकिन ये भी एक बहुत अच्छा एक तर्ज़ ज़िंदगी अब में और तर्ज़ अमल अगर कर लिया जाए, जैसे कि ये फाइव टू वन ज़ीरो का एक एक निमोनिक है, तो मुझे तो ये अच्छा लगा और मैंने चाहा कि ये मैं आपसे डिस्कस कर लूँ। इसमें काफ़ी चीज़ें जो है ना, यानी बुनियादी तौर पर जो चीज़ें हैं वो कवर हो रही हैं। आइए इसको समझते हैं। ये कहते हैं कि भाई फाइव जो है, फाइव से मुराद ये है कि पाँच मरतबा दिन में फल या सब्ज़ी खाई जाए। अब ये कह देना तो आसान है, इसको करना वाक़तन मुश्किल है। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट मसला तो ये आता है अफोर्डेबिलिटी का। अब फ़र्ज़ करें कोई ऐसा शख्स है जो दिन में पाँच मरतबा फल नहीं खा सकता, पाँच सब्जियाँ नहीं खा सकता, तो उसके लिए तो मसला है। लेकिन अगर कोई ये काम कर गुजरेगा तो यकीन जाने सिर्फ एक इस एक स्टेप लेने पर भी ना फ़र्क आना शुरू हो जाएगा। अगर कोई शख्स पूरे दिन भर में सब्जियां और फल पर इन्हिसार करे तो यकीनन उसकी कैलोरीज़ जो है वो मेंटेन होना शुरू हो जाएंगी और उसका वेट भी बैलेंस होना शुरू हो जाएगा और वेजिटेबल्स और फ्रूट्स के जो फ़ायदे हासिल होने हैं वो भरपूर दिखेंगे, उसकी सेहत अच्छी हो जाएगी, वो अपने आप को लाइटर फील करेगा, वो पहले से अच्छा परफॉर्म करेगा, वो अपने आप को डेली रूटीन्स में बड़ा एक्टिव पाएगा। और ये हकीकत है, फ्रूट और वेजिटेबल्स की अफादियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। फिर दूसरा जो मसला है वो ये कि कट स्क्रीन टाइम। अब देखिए इस दौरे जदीद में हर शख्स के पास मोबाइल है, फिर उस मोबाइल पर जितना टाइम वो सर्व कर रहा है वो बड़ा बड़ा ही यानी एक तशवीशनाक और ख़तरनाक हद तक वो टाइम बढ़ चुका है कि इंसान, इस वक्त का इंसान मसरूफ़ तरीन इंसान है और सबसे ज़्यादा वो इस छोटे से मोबाइल से हर वक्त मुंसलिक रहता है। चाहे वो दफ्तरी काम कर रहा हो, चाहे वो एंटरटेनमेंट कर रहा हो, चाहे वो लर्निंग कर रहा हो, चाहे वट एवर। देखिए इस छोटी सी स्क्रीन ने बहुत ज़्यादा नुकसान दिया है इंसान को। तो कहा जाता है कि दो घंटे से कम टाइम इसके ऊपर सर्व करें और छोटे बच्चों को तो बिल्कुल भी ना दें। अब यहाँ पर भी एक मसला दिख रहा है इस माशरे में कि छोटे छोटे बच्चे और उनके हाथ में एंड्रॉयड मोबाइल्स मौजूद हैं, वो गेम खेल रहे हैं और इवन वो जो है वो मूवीज़ देख रहे हैं। यानी ठीक है उनकी ज़हनी सलाहियतें तो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं, लेकिन जिस्मानी तौर पर वो कमज़ोर होते चले जा रहे हैं। बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर हो रही है, फ़िज़िकली वो डल होते चले जा रहे हैं। And same is for the adults. और ख़ास तौर पे इस वक्त जैसे कि लॉकडाउन की सिचुएशन है तो फ़िज़िकल एक्टिविटी तो बहुत ही मिनिमम हो गई है। इसके लिए बड़े मशवरे दिए जा रहे हैं, बड़ी टिप्स दी जा रही हैं, लेकिन क्या करें, आदमी जो है वो महसूर होकर रह गया अपने गली मोहल्ले में, तो फिज़िकली वो मूव ही नहीं कर रहा है। लेकिन किसी न किसी तरीके से अपने आप को दिन में एक घंटा अगर फ़िज़िकली मसरूफ़ कर लिया जाए, चाहे वो एक्सरसाइज की शक्ल में, चाहे वो घर के छोटे मोटे काम क्यों ना हो। से फॉर एग्ज़ाम्पल आप अलमारी ठीक करना शुरू कर दें, आप बर्तनों को सही तरीके से ठीक करना शुरू कर दें, आप कमरे की सजावट में दिलचस्पी लें, आप बेड को साफ़ कर लें, आप झाड़ू लगा लें, आप पोछा लगा लें, घर के जाले साफ़ कर लें, पुराने स्टोर में से निकाल कर जूते कपड़े उनको अलहदा करके उनको अलग कर दें। कोई ना कोई ऐसा मशगला, ऐसी मसरूफियत ढूंढें जिसमें आपका दिन में एक घंटा सर्फ हो और फ़िज़िकली आप बाकायदा उसमें एक्टिव हों। तो ये भी एक बहुत अच्छी बात होगी वज़न कम करने के लिए। और आख़िरी चीज़ ये है कि स्वीटनेस और चीनी से परहेज़ किया जाए और कम से कम कम से कम जो है वो चीनी का इस्तेमाल हो, चाहे वो चाय की सूरत में हो, चाहे वो कोल्ड ड्रिंक की सूरत में हो, चाहे वो मशरूबात की सूरत में हो। अब इस वक्त रमज़ान आ गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब रोज़े रख रहे हैं, लेकिन जो एक रूटीन प्रैक्टिस देखने में आती है और ऑब्ज़र्वेशन है वो ये कि अफ़तारी जो है माशाअल्लाह माशाअल्लाह खूब एहतमाम से होती है। उसमें पकोड़े भी होते हैं, उसमें फ्रूट चाट भी होते हैं, उसमें तले हुए चिप्स भी होते हैं और उसमें मशरूबात भी होते हैं, और फिर कभी कभी शौक़ में कोल्ड ड्रिंक भी आ जाती है। तो अब आप सोचिए कि दिन भर जो आपने फास्टिंग करी, अपने कैलोरीज़ को बैलेंस करने की कोशिश करी और रूहानी और जिस्मानी फ़वाइद हासिल करने की कोशिश करी, उस पर यकदम जो है वो एक धावा बोल गया इतनी सारी कैलोरीज़ का, तो जिस्म पर कितना बोझ आ गया, जिगर पर कितना बोझ आ गया, दिल पर कितना बोझ आ गया। और फिर इन रमज़ानों में जो ऑब्ज़र्वेशन है कि लोग वज़न बढ़ा लेते हैं अपना, उनका वज़न कम होना चाहिए, यहाँ पर उल्टा देखने में आता है कि वज़न बढ़ जाता है। एसिडिटी की परेशानी हो जाती है लोगों को, लोगों को ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, लोगों को खट्टी डकारें और बदहज़मी का शिकार हो जाते हैं, कब्ज़ की शिकायत हो जाती है। ये सब इस वजह से कि हम लोग बसियार खोरी की तरफ जा रहे हैं। We eat too much and we utilize less. तो ये अपने आप को बैलेंस करना है। और रमज़ान और फास्टिंग ये देखिए बहुत ही इस वक्त बेहतरीन मौका है उन अफराद के लिए जो अपने आप को मेंटेन करना चाहते हैं, जो अपना वेट कंट्रोल करना चाहते हैं। प्लीज़ प्लीज़ सहरी और अफ्तारी एक एतदाल से करें और फ़िज़िकली थोड़ा सा अपने आप को एक्टिव करें और स्क्रीन टाइम अपना कम करें, सब्जियों और फलों पर ज़्यादा इन्हिसार करें, इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा होगा।
इसी तरीके से ये फूड पायरामिड को भी जल्दी से देख लेते हैं। ये चंद चीज़ें देखिए, चार ग्रुप्स बनाए हुए हैं, rice and alternatives, fruit and vegetables, meat and alternatives and fat and oils. जो बेसिक तीन कंपोनेंट्स हैं नीचे, rice and alternatives, fruit and vegetables, meat and alternatives, इनका इस्तेमाल हमें ज़्यादा करना चाहिए और फ़ैट और शुगर्स और सॉल्ट का इस्तेमाल कम करना चाहिए। देखिए नमक पर भी बात करना बहुत ज़रूरी है। नमक जो है बड़ा ख़तरनाक हद तक जो है वो ब्लड प्रेशर बढ़ा देता है और कुदरत ने जितनी भी ग़िज़ाएँ दी हुई हैं ना, इसमें ऑलरेडी सोडियम क्लोराइड मौजूद है। हमें ये जो हम सॉल्ट डालते हैं ये सिर्फ टेस्ट के लिए डाल लेना चाहिए। इज़ाफ़ी तौर पर ऊपर से खाना जब बन के तैयार हो जाए, ऊपर से जो सॉल्ट जो छिड़काव किया जाता है ना, वो नहीं करना चाहिए, वो इंतहाई ख़तरनाक होता है। तो सॉल्ट से भी बचें, चीनी से भी बचें और रोगनियात से बचें, मुरग़न ग़िज़ाओं से बचें। अब अगर फ़र्ज़ करें अफ़तारी करी, अफ़तारी करने के बाद एक मुरग़न खाना भी खा लिया जाए तो बताइए अब इसमें क्या होना है। डेफ़िनेटली आपकी कैलोरीज़ बढ़ेंगी और आप अल्टीमेटली उसको मेंटेन नहीं कर पाएंगे। तो खुदारा बहुत अच्छा मौका है रमज़ान में अपना आप को कंट्रोल करें और लोगों को भी यही हिदायत करें, अपने पेशेंट्स को आप ये हिदायत करें, अपने अज़ीज़ व अक़ारिब को ये हिदायत करें, अपने दोस्तों को हिदायत करें, समझाएं लोगों को कि हम अच्छा खाएं, कम खाएं और एक्टिव रहें।